इस पूरी ऑर्गेनाइजेशन को चलाने के लिए आप नीचे डिस्क्रिप्शन से हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, जिससे कि लॉ स्टूडेंट्स को, लॉयर्स को और आम आदमी जो लॉ जानना चाहता है वो पेड क्लासेस का लाभ ले सकता है।
नमस्ते सदावत्सले मातृभूमि। भारत ने एक नई उपलब्धि हासिल की। उस नई उपलब्धि के एडवांटेज और डिसएडवांटेज हम दोनों पर चर्चा करने वाले हैं। हालांकि उसमें पॉलिटिकल गेम भी होता ही है, लेकिन पॉलिटिकल नज़र रखने वाले, क्रिटिसिज्म करने वाले, एनालिसिस करने वाले हर एक बात में पॉलिटिक्स देखते ही हैं। Delhi मेट्रो, प्रधानमंत्री जी ने Delhi मेट्रो एक ऐसी मेट्रो शुरू की, मेट्रो मतलब ट्रेन ऐसी शुरू की जो मानव रहित चल सकती है। मानव रहित ट्रेन का मतलब हो गया ऑटोमेटिक सिस्टम। ये उपलब्धि तो अच्छी है। प्रधानमंत्री जी ने कहा कि हम आगे भविष्य में पूरी Delhi में मानव रहित ट्रेनें चला सकते हैं या चला देंगे, और देश में अन्य ट्रेनें भी मानव रहित चल सकती हैं। मानव रहित ट्रेनों से मतलब है सेंसर्स इतने स्ट्रांग होंगे कि वो सेंसर्स के बेस पर चलेगी, उनकी कोडिंग होगी। प्रधानमंत्री जी के इस उद्बोधन में, जिसमें उन्होंने जनकपुरी से लेकर और इधर वेटिकन, वो जनकपुरी से नोएडा जाने वाली जो मेट्रो है Delhi में, उस पर मानव रहित ट्रेन चला कर देखा संडे को। प्रधानमंत्री जी ने कुछ अच्छा सा उद्बोधन भी किया होगा। उसमें दो विशेष बातें उन्होंने बताई। उन्होंने एक बात तो ये कही कि हम एक सिंगल कार्ड चलाने वाले हैं देश के किसी भी मेट्रो में, केवल ये मेट्रो नहीं, देश के देश के किसी भी मेट्रो में या ट्रेनों में सफ़र करने वाले लोग भविष्य में एक कार्ड से सफ़र कर सकेंगे और एक कार्ड ही वो स्वैप कर सकेंगे। ऐसा एक सिंगल कार्ड अभी आ, एक्सप्रेस मेट्रो पर शुरू किया, जो एयरपोर्ट मेट्रो जिसको कहते हैं Delhi में, नई Delhi से या पीछे से शुरू होती है और जाती है द्वारिका तक। तो उन्होंने कहा कि एक कार्ड होगा, वन नेशन वन कार्ड। हालांकि लगातार प्रधानमंत्री जी के आने के बाद या इस सरकार के आने के बाद हम कोशिश कर रहे हैं कि देश में एक प्रकार का नागरिकता, एक प्रकार के नागरिकों के अधिकार कर्तव्य, एक प्रकार के कानून, एक प्रकार की व्यवस्थाएं और सिंगल डिजिट सिंगल सिस्टम में सबको आना चाहिए। ऐसा ना हो कि तमिलनाडु का व्यक्ति Delhi आए तो उसको बहुत सारी समस्याओं का सामना करना पड़े। ऐसा भी ना हो कि UTTER PRADESH का व्यक्ति यदि मध्य प्रदेश में जाए तो वहाँ के कानून दूसरे हैं और वो कानून से यूज थ्रू नहीं है। इसलिए बेसिकली देश के सभी व्यक्ति एक सी व्यवस्था में आए। इसीलिए one nation one ration card की व्यवस्था की गई। अभी फास्ट टैग, प्रधानमंत्री जी ने कहा कि मैन रहित, यानी कि कोई भी आपकी पर्ची नहीं काटेगा, देश सफ़र करे, देश आगे बढ़े। इसके दो पहलू हैं। एक पहलू तो ये है कि सारा सिस्टम कंप्यूटराइज्ड होता जा रहा है तो हैकिंग तो नहीं हो जाएगी। दूसरा पहलू ये भी है कि सब कुछ ऐसा हो जाएगा तो एम्प्लॉयमेंट का क्या होगा। आज की सरकार का ये मानना है कि जो नॉन प्रोडक्टिव कार्य हैं, नॉन प्रोडक्टिव मतलब कि वहाँ पर्ची ही केवल काटना है, वहाँ केवल एक सा ही काम करना, नॉन प्रोडक्टिव कार्यों के लिए लोगों की आवश्यकता कम हो, वो प्रोडक्टिव कार्य करें, और ये जो प्रोडक्टिव कार्य है इससे देश का विकास होगा। प्रोडक्टिव कार्य करेंगे तो जीडीपी बढ़ेगी, केवल सैलरीड लोगों की आवश्यकता नहीं है। भारत इंटरप्रेन्योर बनना चाहिए, भारत में तरक्की होनी चाहिए, हर एक व्यक्ति कुछ ना कुछ बनाए, हर एक व्यक्ति कुछ ना कुछ निर्माण करे, कुछ नए इन्वेंशंस करे, कुछ नए कार्य करे, चाहे वो ऑनलाइन इंडस्ट्री में करे, ऑफलाइन इंडस्ट्री में करे, फिजिकल इंडस्ट्री में करे, कॉर्पोरेट सेक्टर में करे, इनकॉर्पोरेट सेक्टर में करे, या जो उसको समझ में आता है। इससे देश बढ़ेगा, एक एक इंच बढ़ेगा, एक एक बिंदु बढ़ेगा तो देश बढ़ेगा। लेकिन नॉन प्रोडक्टिव कार्य जो हम करते हैं, जिसमें हम केवल लेबर क्लास हैं और वो कार्य बिना फिजिकल मेहनत के हो सकता है, तो वैसे कार्य को करने के लिए प्रधानमंत्री जी का मानना है कि उस कार्य को करने के लिए कंप्यूटर करेगा और हम उसके अतिरिक्त कार्य करेंगे। जैसे मैन्युफैक्चरिंग सिस्टम है, मैन्युफैक्चरिंग बिना मानव के नहीं हो सकती, तो हम मैन्युफैक्चरिंग भारत में हब करें, हब लगाएंगे, इंटरप्रेन्योर्स बनाएंगे, छोटे छोटे काम करें। मैन्युफैक्चरिंग प्लांट लगातार भारत में लग रहे हैं, इलेक्ट्रॉनिक के मामले में लग रहे हैं, इलेक्ट्रिकल्स के मामले में लग रहे हैं, यहाँ तक कि मेट्रो की कोचेस, बोगी, इंजन भारत में बनने लगे हैं। रेल मेट्रो बड़ी तेज़ी से बढ़ रही है और इसके अतिरिक्त बहुत सारी चीज़ों का प्रोडक्शन भारत में होने लगा है। इन चीज़ों के प्रोडक्शन का परिणाम यह है कि भारत आगे बढ़ेगा, एक्सपोर्टर बनेगा, और भारत के लोग जब खाली होंगे, जब उनके पास समय होगा, तो वो इन इंडस्ट्रीज़ में एंगेज होंगे, हम सस्ती लेबर प्रोवाइड कर सकते हैं। लेकिन जो नॉन प्रोडक्टिव कार्य हैं, जिनका कोई प्रोडक्शन नहीं होता, केवल व्यक्ति को वो एम्प्लॉयमेंट देते हैं, ऐसे कार्यों को थोड़ा सा पीछे रखा जाए। हालांकि ये ट्रांजिशन पीरियड है, देश को बड़ी समस्याएं होने वाली होंगी, क्योंकि हमारे देश में हम नौकर बने ऐसा एक माहौल पिछले सत्तर वर्ष में नहीं बल्कि आठ सौ वर्षों में बना कि हम केवल नौकर बने। नौकर से मतलब ये है कि कोई हमको काम बताए, हम उस पर काम करें और हमको सैलरी मिले, जिससे हम अपने बच्चों का भरण पोषण कर सकें। भारत वैभवशाली भारत से एक निकृष्ट और नौकर भारत बनने जा बनता गया। अभी प्रधानमंत्री जी का ऐसा मानना है कि भारत को अगर उत्कृष्ट पुनः बनाना है तो फिर वो पुरानी व्यवस्थाएं जो भारत में थीं, हर एक व्यक्ति इंडस्ट्रियल इंडस्ट्रियलिस्ट था, अपने अपने काम का हुनर वो रखता था, अपने काम में वो माहिर था। जैसे हमने वर्ण व्यवस्था के साथ साथ जाति व्यवस्था शुरू की। वो जाति व्यवस्था कुछ ऐसी शुरू की कि जातियों के वर्क हो, विलेज इंडस्ट्री डेवलप की, फैमिली इंडस्ट्री डेवलप की। नहीं कहीं एजुकेशन लेने की ज़रूरत है, केवल साक्षर होने की ज़रूरत है। वो गांव में एक गुरुकुल होता था, उसमें वो साक्षर और संस्कार और संस्कृतियों का ज्ञान लेता था, लेकिन कमाई करने के लिए, भरण पोषण करने के लिए उसको कहीं से अलग से पढ़ाई की ज़रूरत नहीं पड़ती थी। वो हमारे यहाँ आर्टिसंस होते थे और गांव की ज़रूरत गांव में पूर्व हो, विलेज एज ए ग्लोब चलता था। उस व्यवस्था को मुगलों ने पहले नष्ट किया, फिर अंग्रेजों ने नष्ट किया, और अंग्रेजों ने सांस्कारिक एजुकेशन, जो सही में एजुकेशन थी, उस एजुकेशन को ख़त्म करके कमाई कैसे हो उसकी एजुकेशन शुरू की, कैसे करेंगे उसकी एजुकेशन शुरू की। और उसकी एजुकेशन शुरू करने का मतलब ये निकला कि जो लोग डिग्री लेकर आए उनको ज़्यादा सैलरी मिलने लगी, और ज़्यादा सैलरी या नौकरी उनको मिलने लगी, और ज़्यादा धन उनको मिलने लगा। जो काम करने वाले आर्टिशन थे उनको धन कम, और जो लोग पढ़कर आए उनको धन ज़्यादा। हकीकत तो ये है कि आज भी जो जो काम करता है बचपन से वही मैकेनिक होता है, बाकी जो डिज़ाइन करता है वो मुट्ठी भर लोग होते हैं। लेकिन अब मैकेनिकों के ऊपर एक हेड मैकेनिक जो पढ़ा लिखा है ऑटोमोबाइल का, उसको बिठा दिया गया। ठीक है, इसकी आवश्यकता भी है, लेकिन कितनी आवश्यकता है। लेकिन अगर उसको ज़्यादा सैलरी मिलेगी, क्योंकि उसने बचपन से अप्रेंटिसशिप नहीं की, बचपन से उसने वो चीज़ें, वो बारीक गुण नहीं सीखे, उसने केवल और केवल किताब की शिक्षा ली, तो ये संभव है कि वो एक स्टेज पर फेल हो जाए। जैसे हम मकान बनाते हैं, अगर आप इंजीनियर से कहेंगे कि वो ईंट लगाए और मकान को बनाए तो वो नहीं बना सकता, लेकिन वो इन्फोर्समेंट बता सकता है, क्योंकि आज लेटेस्ट टेक्नोलॉजी में इन्फोर्समेंट है, डिज़ाइन है, कैसे बनेगा, इसके लिए हमें इंजीनियर्स की ज़रूरत है। लेकिन हमको जब नींव डालनी है, मकान बनाना है, तो फिर हमें मिस्त्री की ही ज़रूरत पड़ेगी। और बहुत सारे ऐसे पॉइंट बनते हैं जहाँ पर जहाँ पर इंजीनियर फेल हो जाते हैं, मिस्त्री ही बताता है साहब ऐसे नहीं, क्योंकि उसने कभी ना कभी उसका एक अनुभव लिया है, अपने सीनियर से अनुभव लिया है, उस जिसको उसने सीखा, जिसने उससे, जिससे उसने सीखा उससे अनुभव लिया है। लेकिन ये इलेक्ट्रॉनिक में एक बात बिल्कुल कहना कि हम मानव रहित चलाएंगे, मैं उसका समर्थक नहीं हूं। मैं अपना एक अपना अनुभव बताता हूं। मेरे पास एक कार है, ऑटोमेटिक गाड़ी है, अच्छी गाड़ी है, सेडान है, हाइब्रिड है, इंजन उसका इंपोर्टेड है। लोग कहते हैं कि वो जापानी इंजन है, उस वो सॉरी उसमें जो अल्टरनेटर है वो इंपोर्टेड है, गाड़ी बड़ी स्पीड में जा रही थी, अचानक उसका अल्टरनेटर फेल हो गया। अल्टरनेटर से ही, यानी कि अल्टरनेटर मतलब जो बिजली जनरेट करता है, और वो पावर स्टीयरिंग उसमें, गाड़ी 100 के लगभग या उससे कम हाईवे पर चल रही थी। अचानक उसका जब अल्टरनेटर फेल हुआ, बैटरी खत्म हुई, तो स्टीयरिंग जाम सा हो गया, गाड़ी 100 पर चल रही थी। बहुत मुश्किल हुआ, ईश्वर की कृपा ही रही कि वो गाड़ी को हम किनारे लगा पाए धीरे धीरे करके, क्योंकि उसमें पावर स्टीयरिंग था, इसलिए वो इलेक्ट्रिक सप्लाई से ही उसकी पावर जनरेशन होती थी, वो स्मूथली चलता था। गाड़ी किनारे लगी तो गाड़ी खड़ी हो गई, गाड़ी खड़ी हो गई तो मालूम पड़ा कि ईश्वर ने कृपा की और उस कृपा से ही अपना बचाव हुआ। अब इस गाड़ी को अगर ऑटोमेटिक बना दिया जाए, ऑटोमेटिक से मतलब मानव रहित, और हम सब बैठे हों और अचानक इस तरह की कैजुअलिटी इसमें आ जाए, हु विल कंट्रोल इट? अगर हम उसमें कंट्रोलर नहीं बिठाएंगे तो उसको कंट्रोल कौन करेगा, ये सवाल है। इसलिए एक व्यक्ति का, हम कह रहे हैं कि जो स्टाफ 15 का होता था उसको मत रखिए, लेकिन एक व्यक्ति का होना आवश्यक है, क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक्स का काम है, ऑटोमेटिक का सिस्टम है, ये किस स्टेज पर फेल हो जाए, कैसे फेल हो जाए और किन परिस्थितियों में फेल हो जाए, कुछ पता नहीं। बहुत वेल प्रूव्ड होते हैं, नो डाउट, उसकी बड़ी रिसर्चें की जाती हैं, बहुत अच्छा किया जाता है, लेकिन फिर भी ये कब धोखा दे जाए और पूरी की पूरी ट्रेन को डेंजर में डाल दे, कंट्रोलर उसका फेल हो जाए तो हम सबको पता है कि एयर में प्लेन चलता है, ऑटोमेटिक ही होता है लगभग, नीचे एयर कंट्रोलर भी बैठा होता है जो उसको कंट्रोल करता है, फिर भी हमें पायलट की ज़रूरत पड़ती ही है। क्यों? क्योंकि इमरजेंसी में जैसे ही एयर कंट्रोल यहाँ से टूटेगा, लिंक टूटेगा, कंप्यूटराइज सिस्टम टूटेगा, तो फिर कौन उसको कंट्रोल करेगा? रॉकेट यहाँ से हम लेकर जाते हैं, मानव रहित होते हैं, हम सैटेलाइट छोड़ते हैं, मानव रहित होते हैं। इतनी अपने पास टेक्नोलॉजी है कि हम नीचे से कंट्रोल कर लेते हैं, उसको जहां चाहें वैसे घुमा लेते हैं। मंगल मिशन आपको याद होगा, अगर मानव होता उसमें या वहां ऐसी परिस्थिति होती कि कोई एक व्यक्ति उसमें जा सकता था, तो शायद उसका जो आधा हिस्सा फेल हुआ वो न होता, लैंडर सही से लैंड करता, नहीं कर पाया होगा। क्यों? क्योंकि वहां की जो परिस्थितियां हैं उसको हम यहां जमीन से कंट्रोल नहीं कर पाए। इसलिए एक व्यक्ति की आवश्यकता होती है। मानव उस, उस मंगल मिशन में हम नहीं बिठा सकते थे किसी को, इसलिए ठीक है कि वो मानव रहित था, उसमें कोई पैसेंजर भी नहीं था, वो टूट गया, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन जहाँ पर पैसेंजर्स की बात आती है वहाँ मुझे लगता है कि ये मेरे लिए एक उपलब्धि तो है कि हम मानव रहित ट्रेन चलाने में सक्षम हैं। विश्व के सात परसेंट जो जो रेलवे रेलवेज हैं उसमें हम शामिल हैं, जिनके पास उच्च क्वालिटी की टेक्नोलॉजी है, जो बुलेट ट्रेन चलाते हैं, जो मानव रहित ट्रेनें चलाते हैं, वो हमारे पास है क्षमता। लेकिन सोचना ये अवश्य होगा कि उन क्षमताओं के बावजूद ये सारा इलेक्ट्रॉनिक मामला है। संसार में टेररिज्म भी बढ़ता है, टेररिस्ट टेररिस्टों के भी अपने टेक्नोलॉजी होती है, वो भी टेक्नोलॉजी में माहिर होते हैं, क्योंकि वो मानसिक रूप से टेररिस्ट होते हैं, एजुकेशनली टेररिस्ट नहीं होता। एजुकेशन लेने वाले को आप अच्छा या बुरा नहीं कह सकते। एजुकेशन का, आज की एजुकेशन का मतलब सिर्फ इतना सा है कि हम कमाई कैसे करें। अब इसमें अच्छे और बुरे, गुड और बैड, जो इविल इंटेंशन के साथ टेक्नोलॉजी जानना चाहता है।
यदि आप लॉ पढ़ना चाहते हैं तो कहीं और क्यों जाना, हमारे ऐप को डाउनलोड करें और लॉ पढ़ें।